आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रेडमी के फ़ोन में Glance Wallpaper Kaise Lagaye, यानी ऑटोमेटिक हमारे वॉलपेपर चेंज होते हैं। जब भी हम अपने फ़ोन को लॉक करेंगे, अनलॉक करेंगे तो हमारे फ़ोन के वॉलपेपर चेंज होते रहेंगे। तो उसकी सेटिंग हम कैसे करें, इसको Glance Wallpaper कहते हैं। तो आइए जानते हैं कि इसकी सेटिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा always on display and lock screen. ये आपको मिल जाएगा डायरेक्ट लॉक स्क्रीन। तो अगर आपका फ़ोन थोड़ा पुराना है या थोड़ा ओल्ड मॉडल है तो आपको सिर्फ लॉक स्क्रीन मिल सकता है। इस पर टच करें, नीचे की तरफ आइए, आपको मिल जाएगा यहाँ पे ग्लैंस फॉर एम आई या ग्लैंस सेटिंग। इस पर टच करें। आपको इसे चालू करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलेगा ग्लैंस इमेज कैटेगरीज। आप किस कैटेगरीज की फ़ोटो देखना चाहते हो वो सिलेक्ट करें। अगर आपको स्पोर्ट्स में रिलेटेड आपको अच्छा लगता है तो स्पोर्ट्स करें, वरना फूड या आपको नेचर चाहिए तो है नेचर देख सकते हैं यहाँ पे, ट्रैवल, इंडियन न्यूज़, तो कई सारी हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे स्पोर्ट्स को करा है और फूड को करा है। और बैक करते हैं, यहाँ पे आप गैलरी की फ़ोटोज़ भी ले सकते हैं और फ़ोटो कब चेंज होए तो आप यहाँ सेट कर सकते हैं, तीसरी बार या हर दूसरी बार सेट कर सकते हैं और आपकी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है। अब जब भी आप अपने फ़ोन को लॉक करके अनलॉक करना चाहोगे तो वहाँ पे आपका वॉलपेपर चेंज दिखाएगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, कोई सवाल है कमेंट करें।